Hello friends, good morning. My name is Ankit Kumar. I welcome you all in our YouTube platform channel. जैसा कि आप आज का हमारा जो ये देख के समझ गए होंगे यहाँ पे कि आज हम बात करने वाले हैं POK वाले रीजन की, ठीक है। जो POK वाले रीजन है हमारा, इस रीजन में अभी क्या हो रहा है कि काफ़ी ज़्यादा protest देखने को मिल रहा है आपको इस POK वाले रीजन में, ठीक है। इस POK वाले रीजन में आपको बहुत ज़्यादा protest देखने को मिल रहा है और protest के पीछे जो वजह सबसे बड़ी है, अगर हम इस वजह की बात करें तो यहाँ पे हो क्या रहा है कि बहुत ज़्यादा इकोनॉमिक क्राइसिस आ गए हैं, ठीक है। अब यहाँ पे चूंकि इकोनॉमिक क्राइसिस आ गया, यहाँ पे इन्फ्लेशन बहुत ज़्यादा बढ़ गया, इस वजह से क्या हो रहा है कि वहाँ के लोग जो है कंटिन्यूसली protest कर रहे हैं। और इसी protest का फ़ायदा उठाते हुए हमारे अमित शाह जी ने ये बोला कि POK को हम लेके रहेंगे। रिसेंटली हमने ये देखा कि POK वाले रीजन में ये बोला गया है कि इंडिया का वो पार्ट बनना चाह रहे हैं, वहाँ पे ये चीज़ें देखी गई है। अगर आप ये चीज़ देखोगे, ये न्यूज़ का जो कटआउट मैंने यहाँ पे लगाया, यहाँ पे क्लियरली आपको दिख रहा है कि प्रोटेस्टर जो हैं वो डिमांड कर रहे हैं इंडिया के अंदर मर्ज होने के लिए, ठीक है। और देखो एक चीज़ आप समझोगे, यहाँ पे भी कूटनीति कैसा इंडिया के द्वारा खेला गया है। तो इंडियन गवर्नमेंट ने क्या किया है कि जो टेरिफ चार्ज होता है ना, जो टेरिफ चार्ज होते हैं एक्सपोर्ट के ऊपर, जो POK वाला रीजन है, यहाँ पे इन्होंने क्या किया कि 200% एक्सपोर्ट में यहाँ पे इन्होंने बढ़ा दिया। अब चूंकि इससे हो क्या गया है कि जो प्रोडक्ट अभी तक हंड्रेड रुपीज़ की थी वो अब कितने की हो गई, थ्री हंड्रेड की हो गई। अब इस वजह से चूंकि ये चीज़ें महंगी हो गई तो कहीं ना कहीं इसको इंडिया के लोग खरीद नहीं रहे हैं, और चूंकि यहाँ पे महंगाई, ये चीज़ महंगी हो रही है, एक्सपोर्ट कम हो गया तो लोगों के सोर्स ऑफ इनकम ख़त्म हो गए। तो कहीं ना कहीं आप देखोगे कि इंडिया की एक पॉलिटिक्स, एक कूटनीति के थ्रू इंडिया ने इस एरिया में अनरेस्ट यहाँ पे डिक्लेयर कर दिया गया, डिक्लेयर किया गया, ठीक है। अब एक बार ये रीजन देखो, ये POK वाला ये पूरा का पूरा जो रीजन देख रहे हो ये हमारा क्या है, ये लाइन ऑफ कंट्रोल एलओसी के ऊपर जो ये पूरा रीजन देख रहे हो ये POK का रीजन है, जिसके ऊपर क्या है कि pakistan का फिलहाल एडमिनिस्ट्रेशन है। हमारे इंडिया का इसके ऊपर फिलहाल कोई यहाँ पे <clears throat> पावर्स हमारी नहीं देखने को मिलती है। अब इस POK वाले रीजन में क्या हो गया कि इन्फ्लेशन बहुत ज़्यादा बढ़ गया। दूसरा आप क्या देखोगे कि यहाँ से एक रिवर फ्लो करती है, झेलम रिवर। तो इस झेलम रिवर के ऊपर क्या है कि एक हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट बनाया गया। तो उस प्रोजेक्ट के बनने के बाद POK के लोगों को ये लगा था कि इन्हें क्या होगा कि इलेक्ट्रिसिटी सस्ते में मिलेगी, कि इनको फ़ायदा होगा। लेकिन जब चूंकि इनको फ़ायदा नहीं हुआ तो अब क्या हो रहा है कि अब ये लोग यहाँ पे protest कर रहे हैं और ये protest बहुत ज़्यादा हो गया। अगर हम देखें तो करीब 70 प्लस लोग जो हैं, 70 प्लस पीपल्स की अगर हम बात करें, अगर हम बात करें यहाँ पे तो 70 प्लस पीपल्स अभी तक यहाँ पे इंजर्ड हो चुके हैं। कई सारे 10 प्लस पुलिस पर्सनल जो हैं यहाँ पे pakistan के, वो भी घायल हो चुके हैं। तो अब ये जो है ना इंडिया के लिए बहुत अच्छा मौका है कि कहीं ना कहीं हम यहाँ पे जाके अपनी एक मोनोपोली बना सकते हैं, इसको हम अपना एक पार्ट बना सकते हैं। इंडिया देखो स्टार्टिंग से ही इसके ऊपर फोकस कर रहा है। तो यही चीज़ यहाँ पे आपको देखी गई है कि न्यूज़ में क्या आया कि मेसी protest हो रहा है और protest होने का जो रीज़न है वो टैक्स इम्पोज करना, और दूसरा क्या है कि पाकिस्तानी एडमिनिस्ट्रेशन का वहाँ पे कुछ ज़्यादा ही हुकूमत बढ़ रहा है, इस वजह से ये protest हो रहा है। ये रीजन से देखो अगर हम बात करें समाहिनी, मीरपुर, रावलकोट, ये सारे वो रीजन है जहाँ पे आपको protest देखने को मिल रहा है, ठीक है। अगर हम protest की बात करें तो इस protest के अंदर देखो कि जो आवामी एक्शन कमेटी है उसने ये protest स्टार्ट किया था और इस protest के अंदर अगर आप देखो तो 10 मई के अगेंस्ट, 10 मई के आसपास ये protest स्टार्ट हो और कंटिन्यूसली protest हो ही रहा है। मेसिव लॉकडाउन आपको इस एरिया में देखने को मिलेगा और ये जो protest था वो अगेंस्ट किसके था, इन्फ्लेशन के। अब यहाँ पे देखो क्या हो रहा है ना कि बहुत ज़्यादा महंगाई बढ़ रही है, लोगों को जॉब्स नहीं मिल रही है, तो कहीं ना कहीं ये बहुत बड़ा कंसर्न है इस रीजन में। और ये लोग क्या है कि pakistan के खिलाफ खड़े हो गए। और pakistan की अगर मैं बात करूं तो pakistan की अभी प्रॉब्लम क्या है कि pakistan खुद इकोनॉमिक क्राइसिस से जूझ रहा है, ठीक है। pakistan के ऊपर बहुत बड़ा इकोनॉमिक क्राइसिस हमें देखने को मिल रहा है, समझो आप। pakistan जो है रिसेंटली हमने क्या देखा था, डेट ट्रैप में ही फंसा हुआ है और इस डेट ट्रैप की वजह से हो क्या रहा है कि लास्ट टाइम हमने भी क्या देखा कि जो इंटरनेशनल डेट होता है, इस इंटरनेशनल डेट को पे भी नहीं कर पाया pakistan अभी, तो काफ़ी बड़ा इशू क्रिएट हो रहा है यहाँ पे। और इसी का फायदा उठाते हुए हमारे जो होम मिनिस्टर अमित शाह जी ने, इन्होंने यहाँ पे ये कोट किया कि अब तो हम एक इंच भी POK का नहीं छोड़ेंगे और इंडिया के अंदर उसको हम मिला के ही दम लेंगे, ठीक है। अगर हम एक हिस्ट्री की बात करें ना तो देखो pakistan जो है ना बहुत ही अव्वल रहा है शुरू से। POK वाले रीजन में जो ये gilgit baltistan वाला रीजन है, इस रीजन को तो उसने हड़प ही लिया। साथ साथ अगर हम बात करें जो ट्रांस रीजन है काराकोरम के पास का, इस रीजन को उसने, ये जो रीजन मैं आपको यहाँ पे मार्क कर रहा हूँ, इस रीजन को उसने क्या किया, चाइना के हवाले कर दिया। क्यों? क्योंकि चाइना उसको सपोर्ट करेगा। और पहली बार POK की अगर बात करें तो आपको पता है कि अक्टूबर 1947 में क्या हुआ था कि kashmir इंडिया का पार्ट बनता है, और जब जम्मू kashmir इंडिया का पार्ट बनता है तो इसके बाद से ही ये टेंशन यहाँ पे शुरू हो जाता है, pakistan इस POK वाले रीजन पे हमला कर देता है।
ठीक है। उसके बाद अगले साल हम देखते हैं 1948 में यूनाइटेड नेशंस यहाँ पे ब्रोकरेज करता है और इसके साथ क्या होती है कि सीज फायर हो जाता है, ठीक है, दोनों साइड से सीज फायर हो जाती है। उसके बाद 1914 में दोबारा क्या होता है कि pakistan दोबारा से यहाँ पे हमला करने की कोशिश करता है और जो ये POK वाला रीजन है इसको कंट्रोल करने की कोशिश करता है। इसके बाद हम देखते हैं 1916 में ये वाला जो रीजन हमने देखा, ये ट्रांस काराकोरम वाला जो रीजन है, इस रीजन को pakistan क्या करेगा, चाइना के हवाले कर देगा। और चूंकि यहाँ पे ये <clears throat> इस रीजन को चाइना के हवाले करता है और देखो इसके जस्ट साइड में अक्साई चीन वाला भी आपको पार्ट देखने को मिलता है, तो इंडिया के लिए चीज़ बहुत बड़ा कंसर्न का सवाल बन गया। और ये वही फेज है जब इंडो सीनो आपको वॉर भी देखने को मिला था, हम ये युद्ध भी हार गए थे, तो इसकी वजह से यहाँ पे थोड़ी सी मिलिट्री हमारी कमजोर हुई और pakistan ने इसको करीब करीब कब्जा कर लिया इस रीजन में। और फाइनली अगर हम बात करें तो इसके बाद हमने इसी रीजन में कारगिल वॉर भी देखा। और प्रेजेंट अगर हम सिचुएशन की बात करें, देखो कारगिल वॉर भी इसी रीजन की वजह से इंडिया और pakistan के बीच में देखने को मिला था 1999 में। और प्रेजेंट अगर हम बात करें जो POK रीजन है, pakistan एडमिनिस्टर्ड kashmir, ये अभी भी pakistan के ही कंट्रोल में है। <clears throat> हालांकि एक चीज़ अगर आप समझो यहाँ पे, तो इस रीजन में होता क्या है कि ये एक ऑटोनोमस रीजन है। अगर हम इस रीजन की बात करें तो ये पूरा का पूरा रीजन जो है एक ऑटोनोमस रीजन है। और इस रीजन के अंदर आप देखोगे तो POK के एक आपको प्राइम मिनिस्टर भी दिखेंगे, लेकिन ओवरऑल अगर हम कंट्रोल की बात करें तो ओवरऑल कंट्रोल किसके पास है, तो ओवरऑल कंट्रोल जो है वो pakistan के पास है, ठीक है। अब एक बार देख लेते हैं कि ये जो protest हो रहा है इसके पीछे का जो वजह है, तो देखो JAAC जो है एक ऑर्गेनाइजेशन है जिसने ये बोला कि जो वहाँ पे जो अभी हमने आपको बताया था ना कि एक हाइड्रो पावर जनरेशन प्लांट वहाँ पे बनाया गया है चेनाब के ऊपर, तो यहाँ पे उन्होंने बोला था कि इस प्रोजेक्ट के बनने के बाद इन्हें ये लगा था कि शायद इलेक्ट्रिसिटी जो है उनको सस्ते को मतलब सस्ते प्राइस में मिलेगा, लेकिन इसमें चूंकि यहाँ पे कोई प्रभाव पड़ा नहीं। दूसरा अगर हम बात करें तो यहाँ पे क्या इन्फ्लेशन बहुत ज़्यादा है, महंगाई बहुत ज़्यादा है, बेरोजगारी बहुत ज़्यादा है, इसीलिए लोग कंटिन्यूसली protest कर रहे हैं। अगर प्रेजेंट कंटेक्स्ट की बात करें तो 70 से ज़्यादा एक्टिविस्ट को गिरफ्तार कर लिया गया, कुछ जाने भी गई हैं, कुछ पुलिस पर्सनल्स की भी जान गई हैं, कुछ pakistan के जो फोर्स है उनकी भी जान यहाँ पे गई है। और एक मेसिव अनरेस्ट आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है इस रीजन में। और जो आज न्यूज़ सामने आ रही है, आज की न्यूज़ में हम ये देख रहे थे कि आज की न्यूज़ में ये आ रहा है कि pakistan गो बैक के वहाँ नारे लगाए जा रहे हैं और इनको इंडिया में मर्ज होना है, इंडिया के अंदर मर्ज होने के भी यहाँ पे ये लोग बात कर रहे थे, ठीक है।
अब जब इतनी सारी यहाँ पे प्रॉब्लम्स हुई तो pakistan जो कि खुद एक लोन डिफॉल्टर बना हुआ है, जिसके पास अभी बिल्कुल पैसा नहीं है, अगर हम बात करें तो pakistan का फॉरेक्स रिजर्व बहुत ज़्यादा डाउन हो गया है, वो लोन डिफॉल्टर बन गया इंटरनेशनल मार्केट में, इतनी बुरी कंडीशन है pakistan की। लेकिन इस सिचुएशन से निपटने के लिए जो pakistan के प्राइम मिनिस्टर है, इसने क्या किया है कि 23 बिलियन रुपीस का ग्रांट इसने इन protest वाले रीजन के लिए, POK वाले रीजन के लिए दिया है, ताकि ये पैसे यहाँ पे इन्वेस्ट किया जाए और इससे क्या हो सकता है कि थोड़ा सा रियायत मिले, थोड़ा सा इन्फ्लेशन कम हो। लेकिन इस मूर्ख इंसान को ये नहीं समझ आता, देखो pakistan का प्राइम मिनिस्टर कितना मूर्ख है, इसको ये नहीं समझ आ रहा है कि अगर ये इनफ्लो करेगा मनी तो यहाँ पे इन्फ्लेशन और ज़्यादा बढ़ेगा। इन्फ्लेशन के टाइम में हम मार्केट से क्या करते हैं, पैसे को बाहर निकालते हैं, लेकिन ये क्या कर रहा है, पैसा और ज़्यादा वहाँ पे झोंक रहा है। तो I hope आप समझ गए होंगे कि कितने पढ़े लिखे और कितने बड़े इकोनॉमिस्ट आपको pakistan के अंदर देखने को मिलता है। यही चीज़ आपको न्यूज़ में भी दिख रही है कि pakistan के जो प्राइम मिनिस्टर हैं, इन्होंने 23 बिलियन का ग्रांट एलोकेट किया है protest वाले रीजन में, POK वाले रीजन में। तो I hope आपको समझ आ, आ गया होगा कि पूरा का पूरा मसला क्या है। और हमारे लिए यकीन मानिए बहुत इंपॉर्टेंट बात है, अगर हम चाहे तो गवर्नमेंट हमारी जो है ना वो ऑलरेडी यहाँ पे गेम खेल रही है। हमारे गवर्नमेंट ने यहाँ पे क्या किया था आपको पता है कि हमारे गवर्नमेंट ने यहाँ पे ये मुहिम चलाई। इन्होंने क्या किया कि यहाँ जो टैरिफ थे, जितने भी प्रोडक्ट आप देखते थे ना कि जितने भी प्रोडक्ट ये लोग एक्सपोर्ट कर रहे थे, तो इनके प्रोडक्ट पे क्या किया, जो इंडिया की गवर्नमेंट है इन्होंने क्या किया कि 200% का टैरिफ चार्ज लगा दिया। चूंकि प्राइस बढ़ गई तब ये एक्सपोर्ट नहीं कर पा रहे, तो कहीं ना कहीं देखा जाए ना तो इंडिया ने यहाँ पे स्ट्रेटेजिकली POK के रीजन में अनरेस्ट क्रिएट किया है। तो I hope कि जल्दी से जल्दी POK हमारा जो है वो सॉवरेन पार्ट बन जाए। और जो एक गारंटी दी गई है नरेंद्र मोदी लेड गवर्नमेंट की कि अगर वो थर्ड टर्म के लिए आते हैं, थर्ड टर्म पे, तो वो क्या करेंगे कि वो POK को इंडिया का एक रीजन बना देंगे। तो I hope ये चीज़ जल्दी से जल्दी हो जाए। तो आपको क्या लगा, आपके क्या क्वेश्चंस हैं, आपके क्या विचार है, आप कमेंट में हमें बताना जरूर बताइएगा, ठीक है। तो मिलते हैं अगले सेशन में आपसे, तब तक के लिए थैंक यू सो मच।